वज़न कम करना है, weight loss करना है या पेट में से fat loss करना है? वो कौन सी गलतियां हैं जिसकी वजह से हमारा वज़न कम नहीं होता? मैं एक ऐसे शख्स के पास आई हूँ इन सवालात के जवाब लेने जो कि हम हर वक्त pait ki charbi के पीछे पड़े रहते हैं। Hello, without any time waste मैं अपना पहला क्वेश्चन करूँगी junk food के हवाले से। अच्छा, junk food हमारी बॉडी के लिए कितना अच्छा है और कितना बुरा है?
नॉर्मली जब आप घर का खाना खाते हैं और ज्यादा खाते हैं तो in the end of month आपका जो वेट बढ़ता है वो थ्री टू फोर के जी वो नेचुरली बढ़ता है। लेकिन जब आपके अंदर junk food की इंटेक ज्यादा होती है तो आप सेवन टू एट के जी तक वेट गेन कर लेते हैं। Junk food हम खाते कब है? एक्स्ट्रा टाइम पे। जब हमें एक्स्ट्रा टाइम पे भूख लगी होती है तब हम जंक की तरफ दौड़ते हैं या फिर हम लेट नाइट इसका इंतखाब करते हैं। इसका फायदा ये है कि जब हम junk food की इंटेक ज्यादा रखते हैं अपनी जिंदगी में तो ये हमारे अंदर फैट की स्टोरेज ज्यादा करता है, जिसकी वजह से आपका जो मसल है ना वो वीक होता है। और नुकसान ये कि ये आपकी बॉडी को बहुत जल्दी डी शेप करता है। तो इन दोनों पॉइंट्स को देखें तो सिर्फ नुकसान ही है। आपने अक्सर लोग देखे होंगे जिनकी पूरी बॉडी नॉर्मल होती है लेकिन फैट जो होता है वो सिर्फ उनके फेस पे होता है और उनकी बेली में होता है। इसका मतलब ये कि उनकी junk food की जो इंटेक है ना वो ज्यादा है।
अब क्वेश्चन नंबर टू मेरा, अगर अब मैं लड़कियों की बात करूं, अब सेवेंटी परसेंट लड़कियों का सी सेक्शन होता है। अब सी सेक्शन के बाद वो अपने वेट को मेंटेन कैसे करें और अपना weight loss कैसे करें?
देखिए, सी सेक्शन की लड़कियां exercise कर सकती हैं लेकिन आफ्टर ट्वेल्व मंथ, बारह महीने बाद, लेकिन वो भी बेबी स्टेप्स के साथ। लेकिन अगर सी सेक्शन को एक से दो महीने गुजर गए तो वो healthy diet से अपना वेट रिड्यूस कर सकते हैं, जिसमें प्रोटीन की इंटेक ज्यादा और कार्ब्स की इंटेक जो है वो कम हो। और अगर आपने बड़ा गोश्त भी खाना है, क्योंकि वो बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है, वो आपके स्टिचेस को जल्दी हील करने में हेल्प करती है, तो वो भी बॉइल्ड करके खाएं आप।
ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री है मेरा, हमारे जो सब कॉन्टिनेंट की लड़कियां हैं, इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश, इनमें ज़्यादा Lower Belly Fat इतनी जल्दी क्यों आता है?
इसकी बहुत बड़ी वजह है क्योंकि हमारे यहाँ पर सब कॉन्टिनेंट में तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है, जिसकी वजह से स्पेशली औरतों की थाइज में और हिप्स में फैट जो है वो जल्दी आता है। और जो खाने हमारे घरों में बनते हैं वो भी ऑयली होते हैं और फिर खा के अक्सर लड़कियां बैठी रहती हैं।
Now question number four, अब टीनेज लड़के लड़कियों की बात करूं तो इनमें ज़्यादा फैट इतनी जल्दी क्यों आता है और अगर ये मेंटेन रखें तो कैसे रखें?
टीनेज बच्चे और बच्चियों में जो मोटापा अब आना शुरू हो गया ना, उसकी जो वजह है ना वो उनके माँ बाप हैं, क्योंकि तरस बहुत आता है, बच्चों को ना नहीं की जाती, वो रोजाना जंक भी खाते हैं, मैकडोनल्ड्स भी खाते हैं, और फिर जब वो शादी की उम्र को पहुंचते हैं तो शादी में रुकावटें बच्चों में इसलिए आती हैं क्योंकि उनके ऊपर मोटापा होता है। फिर वो इस चीज़ के पीछे लग जाता है कि हमने अपना वेट रिड्यूस करना है, और फिर माँ बाप को ख्याल आता है कि हमने अपने बच्चों के साथ ज्यादती कर दी। अब जितने भी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट बच्चे देख लें उनको स्टमक इशू रहता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव, अगर वज़न कम करना ही है तो क्या इसके लिए exercise करना बहुत ज़रूरी है? खाली डाइट से काम नहीं चल सकता?
डाइट प्लस exercise सोने में सुहागे वाला काम करती है। जो काम खाली डाइट से दो महीने में होना होता है वो एक महीने में exercise के साथ हो जाता है। Exercise के और भी बड़े बेनिफिट्स हैं। Exercise आपके जॉइंट्स को मजबूत करती है, आपके स्टेमिना को बिल्डअप करती है और हार्ट अटैक जैसी बीमारियों से बचाती है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब वो लोग जो खाना ही बाहर खाते हैं अपनी मसरूफियात की वजह से, वो अपनी डाइट को मेंटेन कैसे रखें?
जो जॉब वाले लड़के लड़के होते हैं अक्सर उनकी मजबूरी होती है बाहर से खाना खाना, और बाहर के खानों में पता नहीं किस किस किस्म के मसाले यूज किए होते हैं, वो आपके स्टमक को उड़ा के रख देते हैं। कोशिश करें लंच घर से बना के ले जाएं, क्योंकि डिनर तो वापस आके घर करना ही होता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन, अब हेल्दी रहने के लिए इंसान को क्या करना चाहिए?
इंसान की बॉडी को पांच चीजों की जरूरत होती है, protein, iron, calcium, mineral, potassium. और यही चीजें आपको दालों, सब्जियों, चिकन, फिश, अंडे, ब्रेड, दूध, सफेद चने, काले चने, लाल लोबिया, सफेद लोबिया, अदरक और लहसुन में मिलता है। जैसे मैं पहले भी बता चुका हूं, इंसान की तीन टाइप की बॉडी होती है, एक्टोमॉर्फ, मेसोमॉर्फ और एंडोमॉर्फ। एक्टोमॉर्फ वो होते हैं जो कि बहुत पतले होते हैं, जो जितना भी खाएं उनको लगता नहीं है। वो लोग चाहते हैं कि उनका वजन बढ़े लेकिन बढ़ता नहीं है, उनका मेटाबॉलिज्म बहुत ज्यादा फास्ट होता है। और दूसरी कैटेगरी होती है मेसोमॉर्फ। मेसोमॉर्फ वो होते हैं मेरे जैसे, मैं अपनी मर्जी से अपना वजन बढ़ा भी सकता हूँ और डाइटिंग अच्छी करके अपना वेट को रिड्यूस भी कर सकता हूं। और तीसरी कैटेगरी होती है एंडोमॉर्फ, जो कि बहुत खतरनाक कैटेगरी होती है जिसमें आपकी मर्जी नहीं चलती। एंडोमॉर्फ कैटेगरी जो होती है जिसमें आप थोड़ा सा भी खाते हैं आपको बहुत ज्यादा जाके लगता है, इवन कि आपको लगता है आप पानी भी पी रहे हैं तो आपका वजन बढ़ रहा है, आज का खाना कल जाके हजम हो रहा है। अक्सर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, पेट फूला हुआ रहता है, अक्सर सिर में दर्द रहती है, थोड़ी सी Exercise करते हैं थक जाते हैं, वॉक करते हैं थक जाते हैं, जॉगिंग करते हैं थक जाते हैं। उनको बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, वो पूरा दिन भूखा रह के डाइट करते हैं और फिर अक्सर उन लोगों का एक वक्त आता है कि वेट बड़े लंबे अरसे के लिए स्टक हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर एट, अच्छा, अब डाइटिंग करने से लड़कियों की स्किन भी ख़राब होती है और hair fall भी बहुत होता है, इसका कोई इलाज बताएं।
वो वो वाली डाइटिंग करने से आपकी skin damage होती है और आपकी हेयर फॉलिंग होती है और आपके चेहरे की रंगत खत्म होती है, जो जिसको स्टूपिड डाइट कहते हैं। हमारे ज़हन में डाइटिंग आती है कि रोटी चावल छोड़ देना और पूरा दिन भूखा रह के अपने आप को अजियत में मुब्तला कर देना। ऑब्वियसली जब आप इस तरह की डाइट करेंगे तो इस तरह के साइड इफेक्ट तो आपको देखने को मिलेंगे।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, आप कैलोरीज की बात बहुत करते हैं, तो पूरे दिन में एक इंसान को कितनी कैलोरीज चाहिए होती हैं?
पूरे दिन में हेल्थी लाइफ के लिए आपको 2000 से लेकर 2200 तक कैलोरीज रिक्वायर्ड होती हैं। लेकिन जब आप weight loss की तरफ होते हैं ना तो आपको माइनस थर्टीन हंड्रेड कैलोरीज रिक्वायर्ड होती हैं। अगर आप जिम जाएं तो आप जिम के लड़कों को देखें तो उनकी बहुत बड़ी बिल्ड होती है, मतलब कि वो three to four thousand calories per day ले रहे हैं। अगर वो इतनी कैलोरीज नहीं लेंगे तो उनका मसल ही ग्रो नहीं करेगा। लेकिन जिन्होंने weight loss करना है तो उनको माइनस थर्टीन हंड्रेड कैलोरीज रखनी पड़ती हैं। कैलोरीज के ऊपर मैंने बड़ी तफसील से वीडियो बनाई हुई है और आगे भी बनाता रहूंगा ताकि लोगों को सही तरह नॉलेज हो कि जो हम खा रहे हैं हमारे अंदर कितनी कैलोरीज जा रही है और हम कितनी कैलोरीज बर्न करते हैं। एक छोटी सी मिसाल देता हूं, जब आप एक घंटा मुसलसल वॉक करते हैं ना, जब आपके पसीने निकले होते हैं, अगर आप कभी अपनी वॉच में देखें जो बताती है कि आपने कितनी कैलोरीज बर्न की हुई, तो मैक्सिमम आप 285 से लेकर 300 तक कैलोरीज बड़ी मुश्किलों से एक घंटा वॉक करके आप बर्न करते हो। और वो एक छोटी चॉकलेट जब आप उसी टाइम खा लेते हैं ना तो वो 370 कैलोरी उसमें पाई जाती है, तो आपकी सारी मेहनत ज़ाया हो जाती है।
मेरा आखिरी क्वेश्चन, नाइन्टी परसेंट लोगों का यही क्वेश्चन है कि कोई weight loss tip ही दे दें।
देखिए, टिप तो वेटर को दी जाती है खाना खाने के बाद, weight loss में कोई टिप नहीं है, weight loss में कोई शॉर्टकट नहीं है, उसको नेचुरल और ऑर्गेनिक तरीके से होने दें। ये चीज समझना जरूरी है, हर एक की एज के मुताबिक, हाइट के मुताबिक, वेट के मुताबिक और उसके मेडिकल इशू को देखते हैं। हर बंदे की डाइट डिफरेंट है, हर बंदे की Exercise डिफरेंट है। बस आखिर में एक बात बोलूंगा कि रेगुलर exercise, रेगुलर वॉक और डाइट अपनी बॉडी टाइप के मुताबिक ले लें, आप सारी जिंदगी फिट रहेंगे।
मज़ीद सवालों के जवाब लेके आती रहूँगी weight loss के हवाले से और हेल्दी लाइफ के हवाले से। मैं हूँ वकास और आप देख रहे हैं fitness for everyone.
मैं हूं वकास और आप देख रहे हैं fitness for everyone. अब तक के लिए इतने, हाफिज़।